प्रशादी के पास हिंदू ही रहते हैं तो मुफ्तिस हम लोग काते हैं कि परसादी आता है हम लोग के हमेज़ा परसादी आता है ठीक है जैसे उनका परसाद तो बोलते नहीं खाना है ठीक है तो मतलब सवस्राल में यह बाते मतलब को या आगर दे दिया जाता था जीस अ मेरी महिकेसे आता था कि लोग यह जैसे इधर बोलबं जाते है लोग तो वहां से लाते थे चूड़ा यह सब लाते पेड़ा चूड़ा और एक लुकम्डाना होता है ठीक है वह का और उनका लेकर ठेक दे कि यह परसादी है मतलब बहुत गंदा चीज़े नहीं खाट बता ही कितना गंदा फिलाता ही और और क्या आपको लगा के इसलाम में सही नहीं है जिसको जैसे आपने फिर एक फाइनल फैसला लिया कि यानि आपको इसलाम छोड़ना है जी इसमें ना म कि आज भी सब पर लागू किया जा रहा है यह सी मुझे बिल्कुल नहीं पसंद आती है ठीक है लोग तो कहते हैं कि हां मुस्लिम का मतलब ना कोई पी-े-म है ना कोई आएस है ना कोई यह है ना कोई वो है लेकिन वो पढ़ाना ही नहीं चाहते हैं किसी को ठीक है और अगर हर जगह अपना ही रूल थोपते हैं जैसे कि सुल जाओ तो हिजाब लगा कर जाओ अगर हिजाब नहीं लगा कर जाना है तो फिर सिधा घर पे बैठ जाओ अगर तुमने अच्छी पढ़ाई की है तो बैंक में चाहर्टेस नहीं बनो क्योंकि उसमें थोड़े-चोटे कब कि सांत्स से नहीं बोल सकती है हम लिखकर कह रहे उसके अंदर भी गुटन होती है ठीक है हरो नहीं चाहती हिजाबёт बहुत संदर कि वह नहीं चाहती हिजाब करना फिर वी उसने सब्रसुने टैंस करना नहीं करना है वो चाहती है अच्छा एजूकेशन लेकर कोई जॉब करना अच्छा सा लेकिन वो नहीं कर सकती है ठीक है वो चाहती है अपने भाई से बेहनों से हसकर बात करना लेकिन उसे नहीं करना है मतलब हद से ज्यादा पावंदी है मुझे यह चीज़ बिल्कुल पसदे ऐसा लगता यहां तक की बन बनाना नहीं है लड़की को एक जूड़ा होता है ना वो लड़की लोग बनाना चाहती क्योंकि उसको गर्मी के टाइम में नमाज पढ़ने पर बाल जब लटाकता है ना तो उसको क्या मतलब महसूस होता है वो एक लड़की ही बता सकती है मतलब गर्मी हो यह पॉइंट में आड़ कर दू क्योंकि साड़े आठ हजार लोग देख रहे हैं एक चीज आड़ कर दू क्योंकि हो सकता है कि बहुत सारे मुसलमानों को भी यह ना पता हो यानि अगर आप जो जुड़ा बोलते हैं उसको जुड़ा या चुड़ा जो हम लोग के मुंबई में चोड़ा बोलते हैं उसको बन बन तो आप देखिए कि अगर वो यह साइड पे अगर वो बन लगाती है या चुड़ा बानती है तो उसका भी रीजन ना वो क्यूं बानती है जुड़ा क्योंकि गर्मी में एक टोतों मतलब पारदर से एक कपड़ा होता है मतलब पतला सा वो उसको दुपटा वोड़कर उसको नहीं नमाज पढ़ना उसे गारहा सा दुपटा पढ़ना है पूरे जहबा हुआ होना चाहिए जिससे आर पर ना दिखता हो उस टाइब कर दुपटा वढ़कर नमाज पढ़ना हो मान लिजे कि आप नमाज पढ़ रहे हो बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है और लाइट चली गई ठीक है तो उपर से पूरे पीठ पे लाड़की का बाल बिखरा हुआ है उपर से उतना सारा लड़कियां का फ़र मतलब थोड़ा सा पैर अगर कोई कपड़ा वो कंफटेवल पहान कर है तो वो चाहे कि उसी कपड़ा पर नमाज पढ़ने तो नहीं यह भी नहीं हो सकता है मतलब घुटने तक ही पहाना है पूरे नीचे तक ही जपा हुआ होना चाहिए और अगर नही भी नहीं हो सकती है अचाहि इसमें और एक चीज एंजल जी के मुसलमान औरते जो है वो आईबरो भी नहीं बना सकती है ह tuo सरासर नभी की बात को नहीं मानती है या इसकी खिलाफ़ वरजी करती है वह आईबरोद civils बिल्कुल बनाती है लेकिन आईबरो बनाने पर भी अल् लेकिन उसे नहीं कराना है अगर किसी कारण से मतलब medical problem के कारण अगर किसी डॉक्टर ने उससे suggest कर दिया कि आपको यह कराना ही है surgery और अगर उसने करा लिया तो उसके हाथ का पानी पीना हराम कर देता है यह मुस्लिम लोग उसके हाथ का खाना तेक नहीं खाता है हाँ चाहे वह बच्चक परकशा हैं मुझे यह सब पिज्टे बिल्कुल नहीं प्ट पती है हम जाते कि अलपा Okay, लड़की को भी बनाया और लड़की को भी बनाया फिर दो नियत क्यूं सारी सारी हम लोग की क्यों क्यों हम ही क्यों जय ले फिर भी लड़की बहर दिमाग dov dif कर क्यों प्रिटी हुमेन जी आपका इस्तक्बाल जी आदा आदा अचा आपने सुना होगा हमारी एंजल जी जो है बड़े बेबाग तरीके से उन्होंने बहुत सारी चीजे बताई कि ट्रीटमेंट कैसा होता है फीमेल्स का और उसके बाद जो एक्ट्वल टेक्स्ट में जो चीजे लिखी गई है जैसे आईब्रो के बारे में और वो नमास परते वक्त पुरे अपने आपको ढखना और वो जुड़ा बानना सर पे आप इसके कुछ कमेंट करना चाहेंगी लगाना हाँ आपकी आवास खोड़ी सी प्रॉब्लमाटिक है अब बात करें समय आपकी जी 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 इंजल जी तो आगे फिर और और क्या क्या चीज लगी है मतलब खास करके जो औरतों को लेके जो प्रॉब्लम्स आपको नज़रा आए इसलाम में वो और कुछ भी थे या क्या था जी-जी-जी, यही सबसे बड़ी बात है कि मतलब औरत पे इतना ज़्यादा मतलब वो लोगो इतना ज़्यादा पवंधी रखे हैं सब कुछ जितना भी कर्ष्ट है सब और वरत बिचारी ही जहलती है जैसे कि मतलब खुलकर सामचे से हिंदू लोग में होता है ना कि बोल साधी करते हैं जब तो वो कहते हैं कि एक बार साधी किये तो साथ जन्मों का वचन है ना लेकिन मुसलिम लोग क्या कहते हैं कि वो मुस सात्तर हुरे चाहिए जब कि यहां चीजे हिंदू मेंने यह सब क्या है फिर पिर बी होते हुए थिक है पीर मतलब जनती में शो सतर हुरे उसको मिलेगी, फिर भी हर मुस्लिम आउरते इस चीज़ को जेल लेती है, अब फिर भी ये मुसल्मान लोग, मतलब बहुत मारते हैं, बीवी को बहुत ज्यादा मारते हैं, ठीक है, वो लोग बोलते नहीं है, बस खुद बोलते हैं, मतलब एक मुफ्ती साहब बोल रहे थे, क हाँ, ये चीज़े कर सकते हैं, तो क्या है, मतलब कि अल्लापाक मुझे बनाए क्यों है, जब उनको इतनी ही प्रॉब्लम सी हम दे, वो लोग बनाएं, और क्यों दुनिया में भेजें, अब वो तो अल्लाप किये या नहीं किये, वो ये सब तो अल्लाक आकर कभी खुद से कुछ बाते बोले नहीं है, ये सारी बाते अल्ला बोले नहीं है, दूसरा नंबर किया, कि पुरान में अल्ला ने बोले हैं, तो अल्लापाख भी खुद से या नहीं है, वो क्या पता वो अपने मनगरत कहानी वो इसमें छिखवा रहे थे ये भी बात तो हो सकता है ताकि उनका वो अल्ला को तो ना आज तक कोई देखा है न जाना है हाँ 14 साल पहले से तो लोग मतलब जानता है कि वहाँ पे मक्का मदिना में कि क्या बोलते का मतलब का खाना में वहाँ पे बूते था ना बहुत सारे मतलब की मूर्थियां थी हाँ ये सब लोग जानता है हां लेकिन अल्ला को तो आज तक किसी ने नहीं देखा और नभी को देखे भी हैं तो वो देखें एक दूतरे को तोड़ते फोड़ते मारते काटते देखें तो इस बात से यहीं साबित होता है कि ना अल्दा है ठीक है और अगर नभी नहीं जो कुछ प्रोगंड़ा है कि हमें यह सब वही सारी मतलब क्या बोलते हैं अपनी स्वार्थ के लिए यह सारी रूल मतलब यहां के हैं मुझे यही सब चीज़े नहीं पसंद आती कि हर औरत को मतलब इतना क्यों तकलिफ देते हैं जब अल्ला दोनों को तेम आए हैं तो फिर औरत ही सब कुछ क्यों देहलको तो utes serving को चुछ करणा नहीं इसलाम में बहुत बुरा है और जतना घ्षचन कर दिया तो इसलाम उन पर नहीं है हां हर रिलीजन do fine जो Samai मांग रहा है जैसे Sumai कि जो चिजें फर्माई किवा से आध期 सम hay je still imagine मॉख़िया है तो उस तरह से अईध में का यहीं हर रीजन हो रहा है हर चीज़ में चेंजनने तरह ही है आज ही आपक़य आवाद हां हांदि क्लेक लिए यह ए जो चल रहा है तुछ शहां पर और दो चल रही है कि नभी ने तो मुफ्ति ह्साम कारते हैं हमेज़ा पजा एक हमेज़ा कारा ? कि लोग ये वदी है जिसे इधर बोलबम जाते है लोग तो वहां से लाते थे चूड़ा ये सब लाते पेड़ा चूड़ा और एक लुकमदाना होता है ठीक है वहां का परसाद है देवर का पूजा का भी कुछ रहता था लश्मी पूजा का मतलब कुछ रहता है वो सिधा का लगाते नहीं खाना है और जबकि मेरे फेस्टिवल पे हर लड़की हर लड़का आकर खाना खाता है हिंदू लोग ठीक है तो बत्ता है कैसे नहीं खाए कितना बुरा लगता है जबकि घर का बगल का हो उससे ले ले और उनका लेकर फेक दे कि ये परसादी है मतलब बहुत जाकर के गला मिलता है जबकि हिंदू होता है फिर भी गला मिला बात किया अच्छे से घर आया बैठा प्यार से एक्दम खूस हुआ और जब उसका कोई परवाया तो बोलता है उसमें पर नहीं पढ़ना चाहिए जैसे दुरगा जी जा रही है बिसर्जन के लिए या फिर हापना हो रहा है तो फिर बोलता है कि उसमें नहीं सुनना चाहिए उनका देखना हरा मतलब नजर पढ़ गया तुम्हारा वजू तूट जाएगा ओ किया हम Alto И tą सब्सक्ति नहीं हो सकते है टारल कि और दूससरी अब से बड़ी पाइंत है ठीक है जब जनम लेता है कोई भी इंसका वो तो एक हिंदु ही पैदा होता है पिदेता हुक अधे अबर अधे शवस्तिकि नदेती लिए गधूस्डा का ओंदे। घ्लयूव क्द्धियुड खोई न गे था ऑजूसर में बाड़न और है!! जब उपर वाला खोद चाहरा है कि नहीं सब हिंदू ही रहे जी वह लिए अच्छा साहिल भाए अभी अपने कुरान में इतना हेट्रेड है ना काफी दूसरे धरम को लेके कोई भी धरम रहने दो कोई भी भगवान देने दो कोई भी धरम रहने दो में इतना हेट्रेड है ना कि रमजान के अंदर एक मुसल्मान जकात निकालता है मतलब जो भी उनका कैलकुलेशन निकालता है वो जकात देने का रहता है गरीबों को लेकिन वो गरीब में वो जकात कोई भी नॉन-मुस्लिम को देते नहीं है सिर्फ मुस्लिम को ही देते है यहां तक कि जो कुर्बानी होती है जो कुर्बानी होती है अभी कोई-कोई लोग रहते हैं नॉन इसके लिए बहुत सारी बहुत सारी फैमिलिस क्या करती है बहुत सारी फैमिलिस क्या गरती है आजू बाजू अरे को देने का रहता है ना हिंद नॉन मुस्लिम लोगो उनको वह गोश्ट में से गोश्ट देते हैं कुर्बानी के गोश्ट में से किसी को गोश्ट देंगे नहीं लोग भले हो फ्रीज में न 15-15 दिन मैना मैना बर फ्रीज में दबा के रखेंगे हैं मुहर्रम तक उसको खाना सुननत है चाहे बिमारी फैल जाए लेकिन लेकिन यह बात आप में सही है मुन्ना भाई अच्छा इसमें तो पहली बात तो यह एक इकतलाफी मसला है क्योंके मेरे खाल से मैंने कुछ छोलमा को यह सुना था क्या आप नौन मुसलिम को भी कुर्बानी का कोश दे सकते हैं चलो उसको यानि मैजॉरिटी अगर हम ऐसा लेते हैं कि नहीं दे सकते हैं तो यह बात तो आपकी बिल्कुल सही है कि बहुत सारी मुसलिम फैमली जिनके आसपास गैर मुसलिम होते हैं और चुके वो एक आस होती है या एक रहता है न, उनके डिलेशन ऐसे होते हैं कि एक दूसरे से मिल के रहते हैं तो वो अपने घर पे फिर मार्केट से गोश लाकर मटन लाकर बकरे का गोश लाकर फिर वो गैर मुसल्मानों में उसमें से बाटते हैं यह बाद आपकी बिल्कुल दुरुस्त है